हाई फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल कार्ज एक्ष्रिम जैसे कि आप सभी को पता है फिच्छर ऑफ ओटो मोबल इंडश्री विल बी फोकोसिंग ऑन इलेक्ट्रिक कार्ज के आने से हमें कई सारे फायदे हो सकते हैं जैसे कि इट विल बी पॉकिट फ्रेंडली ऐसी कार्ज पॉलिशन फ्री होती है नो नॉइस पॉलिशन नो एर पॉलिशन तो इंडिया में आगे जाके पेट्रल पंप्स और सी एंजी गैस टेशन के जैसे हमें इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशन भी देखने को मिलेगे वैसे आप इन कार्ज को घर पे चार्ज कर सकते तो चलि हम आयन बैटरी दी गए है जो 104 किलोवाट पीक पावर प्रोडूस करती है 353 न्यूटर मेटर मेटर के साथ इसके वज़से इसकी टॉप स्पीड 155 किलो मेटर पर आर तक चली जाती है यह कार वन टाइम फूल चार्ज में 320 किलो मेटर की रेंज कवर कर लेती है अगर हम कॉ में 80% गाड़ी चार्ज कर देता है यह DC चार्जर आपको कंपनी शोरूम में मिलेगा चलो अब देखते है इसके प्राइस के बारे में तो यह कार 20 से लेके 25 लैक्स की है हमारे अगरी गाड़ी है युणडाइ को ना युणडाइ ने इस गाड़ी में 39.20 किलो वैट आर लिथियम पॉलिमर बैटरी जी गई है जो 100 किलो वैट पिक पावर प्रोडूइस करती है 395 न्यूटन मेटर टार्क के साथ दूटो इस रिजन इसकी टॉप स्पीड 155 किलो मेटर पर आर्थ तक चली जाती है यह कार वन टाइम फुल चार्ज में 320 किलो मेटर की रेंज कवर कर लेती है चार्जिंग की बात करें तो इसके साथ जो नॉर्मल चार्जर आता है वो 18-19 आर्ज लेता है फुल चार्ज होने में और AC चार्जर के साथ यह कार 6 आर्ज में फुल चार्ज हो जाती है अगर आपको इसे चार्जर चाहिए तो कुछ एक्स्ट्रा पैसे देखे आप इसे अपने घर पे भी लगा सकते है इसका जो DC चार्जर है वो 57 मिनिट्स में गाड़ी फुल चार्ज करा देता है जो कमपनी शोरूम में लगा रहेगा BTW, Hyundai claims this car as SUV but it mostly looks like crossover इसमे और इसेव में कई सारी फीचर सेम मिलते जैसे की वेंटिलेट सीट्स, Automatic Climate Control, Different Driving Modes, Tire Pressure Monitoring System, Touchscreen Infotainment System with Android Auto and Apple CarPlay इस कार की श्राटिंग प्रिस्ट्राटिंग से है और यह है Tata Nexon जो सब चीजों में बढ़िया है क्योंकि Tata ने इसके बजट का पूरी तरह से खयाल रखा है इसके प्राइज 12-14 लक है, इसके वेरियंट्स इसके प्राइज में डिफर करते है Tata ने इसमें 30.20 किलोट लेतिया मायन बैटरी दी गई है, जो 8-9 आर्ज में फूल चार्ज होती है यह कार सिंगल चार्ज में 250 किलोमेटर की रेंच कवर कर लेती है इसके टॉप स्पीड 120 किलोमेटर पर आर है इस कार में कई सारे मस्ट फिचर निलते हैं, जैसे की आप अपने फोन से अपनी कार को ट्रैक कर सकते है एप के तुरू यह गाडी के पूरे रिपोट्स आपको फोन में देखने को मिलेगे Tata is also planning to launch Altro ZV very soon इन अपकमिंग यह इंडियन कार कंपनीज आर अलसो प्लाइनिंग तो लॉंच सम् इलेक्ट्रिक वेकल्स सच अज महिंद्रा EKV-100, मारूती सुचुकी वैगनार, EV, रेनल्ड क्वीड, EV, एक्सेटरा तो यह थी कुछ इनफोर्मिशन इलेक्ट्रिक वेकल्स के बारे में अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, शेर करो और सब्सक्राब करना मत बुलना That's all for today's video, thank you